हलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं मूफली की जटपट से बनने वाली एक प्यारी सी नमकीन जिसको आप खाके कहेंगे वा वा जो घर में ही बहुत ही कम मसालों से तयार की जाती है और बजार से इतना अच्छा टेस्ट इसका घर में बैठता है और एकदम से विल्कुल परफेक्ट बनती है आप इसको मेरे मैनेजमेंट से करिए तो आप भी कहेंगे कि वा क्या नमकीन है तो देखिए फ्रेंड्स यह मूफली के दाने हैं जो लगवग वजन में 200 ग्राम हैं जिनको मैंने भूज कर एकदम साफ कर लिया है उनके सारे छिलक डी रख दिए अब इसमें मैं डालूंगी की अब इसमें बनी स्पून में घिः डाल दोंगी अगर आप चाहें तो इसमें ओस यूज भी कर सकते हैं मस्तर्ट ऑइल ढाल सकते हैं और ये फैंड भी डाल सकते हैं पंच मैंने इसको गीव हैं। बना रही हैं क्योंकि घी से इसका तेश बहुत अच्छा आता है इसलिए आपको जो अच्छा लगे आप उसमें बना सकते हैं अब गैस की लौको मीडियम कर दिया है अब इसमें हम जैसे ही ये घी गरम हो जाएगा वैसी इसमें हम दानों को डाल देती हैं जिए मैंने इसमें डाले डाने डाल दी हैं अब में इसमें कुछ मसालों को एट करूँगी ये मैंने डाल दी है काली मिर्च इसमें मैं डाल रही हूं ये पिंच वर हिंग इससे मुझवली का टेस्ट बहुत अमेजिंग हो जाता है अब इसमें मैं चाल रही हूँ, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी खटाई, अब नमक, अपने टेस्ट के अखोडिंग नमक डालेंगे, वाइट नमक और ब्लैक नमक, और थोड़ आसा मैं इसमें डालूंगी, एम डी एच का चाट मसाला, अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें मसाले मुझे थोड़ी से कम लग रहे हैं, इसलिए मैं मैं काली मिस थोड़ी सी और एट कर लेटी है, और देखी फ्रेंट्स, यह हमारे बहुत ही बैतरीन वेफुली के नमकीन दाने बनके तयार हैं, जिन्हें आप चाए के साथ इंजॉय कीजिए, देखी फ्रेंट्स, मुंफली की सुपर टेस्टी नमकीन तयार हैं, जो आप जटपट मिंटों में घर पे ही तयार कर सकती हैं, और चाए के साथ इंजॉय कर सकती हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और मेरी वीडियो को शेर कीजिए, थैंक यू, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, अगली रेसिपी के साथ,